देखो, आज जो इशू हम डिस्कस करेंगे वो रहेगा बेसिकली कि घर में जब husband wife के बीच में कोई इशू आता है तो उसमें वाइफ ना बार बार धमकी देती है कि मैं सुसाइड कर लूँगी, घर का कोई काम हो उसमें बात आएगी तो सुसाइड करने की धमकी, बच्चों से रिलेटेड कोई बात होगी तो उस पर सुसाइड करने की धमकी। और किसी भी सिचुएशन में कोशिश की जाती है कि घर वालों के ऊपर यानी इन लॉज के ऊपर, हस्बैंड के ऊपर प्रेशर बना के रखे। कई बार बोलते हैं कि मेरी जो डिमांड है वो पूरी नहीं हो रही है, मेरी जो लाइफ है वो बर्बाद कर दी है, बहुत सारे ऐसे एलिगेशन लग रहे थे। लेकिन सुसाइड करने की जो धमकी है ना, ये this is quite serious, you know, husband और उसके परिवार वालों को लेना चाहिए इसको सीरियस। रीज़न बीइंग कि अगर शादी के सात साल के अंदर अंदर वाइफ सुसाइड कर लेती है तो हस्बैंड के अगेंस्ट अबेटमेंट टू सुसाइड की एफआईआर नहीं होती है, उसमें सेक्शन 304 बी इन्वोक होता है, which is a serious offence. और उस सीरियस ऑफेंस में डाउरी डेथ जो है ना, उसके अंदर जो पनिशमेंट है दैट इज़ सिवियर पनिशमेंट. दूसरा, उसमें there is a presumption also कि शादी के मतलब सुसाइड से कुछ टाइम पहले if the wife was subjected to cruelty तो 304 बी की प्रिजम्पशन बनती है। अगर क्रुएलिटी मतलब कोई डिमांड हो या कोई और चीज़ उसका हैरेसमेंट हो रिलेटेड टू दैट, तो उसमें ना कई बार उसको रिबट करना बहुत मुश्किल होता है। नाउ क्वेश्चन इज़ कि अगर आपकी वाइफ भी आपके अगेंस्ट ऐसे ही टेंट्रम कर रही है या फिर धमकी दे रही है कि मैं सुसाइड कर लूँगी, तो हस्बैंड और उसके परिवार वालों को क्या करना चाहिए? ऐसा क्या काम है जो वो कर सकते हैं लीगली खुद को सिक्योर करने के लिए? तो पहला तरीका तो ये है कि जब भी इस तरीके की सिचुएशन आती है तो आप अपने इन लॉज के पास, अपनी वाइफ है और जो बाकी परिवार के लोग होते हैं उनके पास आप एसएमएस कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, लेकिन उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग कीजिए या ऑडियो रिकॉर्डिंग हो सकती है तो उसका ध्यान रखिएगा कि जिसमें आप ये मेंशन करें कि वाइफ को, कि आप जो आपकी वाइफ है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है परिवार में इस तरह की, और अगर कोई इशू है किसी तरीके का, कोई साइकेट्रिक एवेल्युएशन करवाना है या फिर अगर कोई उसको मन नहीं लग रहा है या कोई और भी रीज़न हो, तो ताकि वो अपने मायके में जाके थोड़ा टाइम कूल डाउन हो सके और लोग उसको, आपके जो परिवार के लोग हैं, बाकी जो दूसरा भी आप ही का परिवार है, वो उसको समझा सके कि इस तरह की चीज़ें वो ठीक नहीं है। साथ में आपको करना क्या है, हस्बैंड और उसके परिवार वाले वो जनरली क्या कर सकते हैं, आप एसएचओ के पास जाएं, एसएचओ के पास जाके आप अपनी एक इन्फॉर्मेशन पुलिस को दे सकते हैं स्टेटिंग कि भाई हमारे परिवार में किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वाइफ जो है वो इलीगल डिमांड्स अगर कर रही है तो वो सुसाइड करने की धमकी दे रही है, तो इसमें जो है अगर कल की डेट में कुछ हो जाता है तो इसमें you will not be responsible और इसमें एक्शन लिया जा सके। अब एक्सटॉर्शन भी हो सकता है, अगर कोई धमकी दे के कोई चीज़ मांगता है तो that might amount to extortion also. दूसरी चीज़ क्या होती है कि अगर ये दोनों काम आप कर लेते हैं और प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो जो बहू और सास होते हैं ना, वो दोनों के अंदर, दोनों के पास ये राइट होता है कि वो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में अपनी रेमेडीज़ एग्जॉस्ट कर सकें। तो सास अपनी बहू के against section 12 domestic violence act में कंप्लेंट फाइल कर सकती है, क्योंकि फेक जो एलिगेशंस होते हैं, धमकी होती हैं और जो आपके थ्रेट्स हैं, they might amount to domestic violence. अगर डोमेस्टिक रिलेशनशिप है, शेयर हाउस होल्ड प्रॉपर्टी है, तो उसमें ये काम किया जा सकता है।
अब क्वेश्चन ये आता है कि हस्बैंड के पास क्या चीज़ है? तो एज ए हस्बैंड ये समझिए कि अगर कोई भी वाइफ अपने हस्बैंड को ये धमकी देती है कि मैं सुसाइड कर लूँगी और बार बार इसी तरीके की नैगिंग और जो प्रॉब्लम्स हैं वो क्रिएट करती है, तो this is a good ground for the husband to take divorce from the wife. तो हस्बैंड इस ग्राउंड पे डाइवोर्स फाइल भी कर सकता है और डाइवोर्स ले भी सकता है। इसमें केरला हाई कोर्ट की भी जजमेंट है, इसमें दिल्ली हाई कोर्ट की भी जजमेंट है, इसमें कई सारे हाई कोर्ट्स की जजमेंट है जिनको यूज़ किया जा सकता है। अब जो ध्यान रखना इस चीज़ का है कि आपको अगर ऐसी कोई एप्रीहेंशन है तो कोशिश कीजिए कि आप उसके लिए एविडेंस ज़रूर कलेक्ट करें। ये आप एविडेंस जो है आपके ऑडियो एविडेंस हो सकते हैं, रिकॉर्डिंग हो सकती है, वीडियो हो सकते हैं। आप अपने घर के ड्राइंग रूम में और जो फ्रंट है उसके अंदर कैमरा यूज़ कर सकते हैं, उसमें आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी व्हाट्सएप है तो व्हाट्सएप पे मैसेजेस वगैरह हैं, ईमेल है, उस पर भी जो आपके इस तरह के थ्रेट्स आते हैं तो that can also be considered as evidence before the court, बशर्ते एविडेंस एक्ट में सेक्शन 65 बी का सर्टिफिकेट उसके साथ हो। अब इससे रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और पूछने के लिए करना क्या है आपको, सिर्फ कमेंट सेक्शन में किसी भी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाना है, लिखना है, हैशटैग यूज़ करना है आस्क विकास नागवान और अपना क्वेश्चन पुट कर देना। मेरी टीम जो है वो कोशिश करेगी कि आपके क्वेश्चंस का आंसर कर सके और अगले जो वीडियोज़ हैं उसमें भी मैं कोशिश करूँगा कि आपके क्वेश्चंस को टेकअप किया जा सके। और अगर आपको कोई लाइव क्वेश्चन पूछने हैं मुझसे तो मैं सैटरडे और संडेज़ को जनरली यूट्यूब के ऊपर लाइव रहता हूँ। हम किसी लीगल टॉपिक पे या जनरल जो हमारे टॉपिक्स होते हैं उस पर डिस्कस करते हैं, तो आपका कोई क्वेश्चन होगा तो आप लाइव सेशन में मुझसे पूछ सकते हैं and I try to answer those questions also.